हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो चलिए दोस्तों, बहुत सारे स्टॉक्स को कवर करना है, तो सबसे पहले तो शुरुआत यहाँ पे करेंगे जो एक नया टॉपिक हम लोग को कल के दिन के हिसाब से देखने को यहाँ पे मिल चुका है। हिंडनबर्ग, अदानी वापस चैप्टर ओपन होते हुए देखने को मिल चुका है। एंड जो भी खबरें चल रही है उसका अपडेट मैं आप लोगों को टाइम टू टाइम देने की कोशिश कर रहा हूँ। सो फिलहाल जैसे कि यस्टरडे नाइट की अगर हम लोग बात करें तो आप सभी लोगों को पता है हिंडनबर्ग ने आरटीआई भी यहाँ पे फाइल कर दिया है, ठीक है, कि कौन से ऐसे सेबी में जो लोग काम करते हैं, एम्प्लॉयज़ काम करते हैं जो कि अदानी का केस हैंडल कर रहे हैं, उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन फिलहाल तो उन्होंने मांगी। अभी देखना पड़ेगा उसका जवाब क्या आता है। बट इस चीज़ के चलते कुछ स्टॉक्स हम लोग रडार के ऊपर यहाँ पे रखते हैं और एक नया स्टॉक भी रडार के ऊपर यहाँ पे आ चुका है जो कि है Kotak महिंद्रा बैंक। हालांकि Kotak महिंद्रा बैंक ने अपना जो पक्ष है वो क्लियर कट यहाँ पे सामने रख दिया है। एंड इसी चीज़ के चलते अगर हम लोग यहाँ पे देखें, ठीक है, आज के दिन तो यहाँ पे बैंकिंग सेक्टर में अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला, उसमें Kotak ने भी अच्छी खासी तेज़ी थोड़ी बहुत यहाँ पे दिखा दी है। Then Adani stocks की बात करें तो म्यूटेड ही परफॉर्मेंस रहा, ना तो कोई ज़बरदस्त तेज़ी ना तो कोई ज़बरदस्त गिरावट। तो ये भी चीज़ें देखने वाली होगी कि आगे क्या होता है करके। वैसे तो अगर देखा गया सारी चीज़ें हम लोगों को मतलब एलिगेशन के हिसाब से तो इसके पहले भी देखने को यहाँ पे मिल चुकी है, ठीक है। कोर्ट की अगर हम लोग बात करें, कोर्ट ने भी कहा है कि मीडिया रिपोर्ट्स को वो यहाँ पे एविडेंस नहीं मानेंगे, जो कि कभी भी माने जाते ही नहीं है। सो, कोई सॉलिड एविडेंस यहाँ पे चाहिए करके, एंड सॉलिड एविडेंस अभी तक तो कोई अदानी के खिलाफ हम लोग को मिलते हुए देखने को यहाँ पे नहीं मिला है। मतलब जिस चीज़ के चलते जो डिमांड की जा रही है कि यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, एसआईटी फॉर्म यहाँ पे होनी चाहिए, तो वो भी हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे नहीं मिल रहा है। बट फिर भी फिलहाल का ये जो टॉपिक है वापस अभी हम लोगों को रडार के ऊपर आते हुए देखने को मिल रहा है, तो इसी चीज़ के चलते इन स्टॉक्स को हम लोग स्टडी करने की कोशिश बार बार करते रहते हैं। Then आगे बढ़ेंगे दोस्तों तो KPIT technologies, so KPIT tech की बात करें, काफ़ी उमदा परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। वापस क्वार्टर वन के रिजल्ट का सीजन स्टार्ट यहाँ पे हो ही चुका है, ठीक है, तो वापस देखने पड़ेंगे इनके नंबर कैसे। काफ़ी लोगों ने इनके खिलाफ अलग अलग रिपोर्ट निकाली थी, वो रिपोर्ट जैसे मैंने हमेशा आप लोगों को कहा है कि जो भी अलग अलग ब्रोकरेजेस की रिपोर्ट देखने को मिलती है, किसी को भी ब्लाइंडली कॉपी करने की, फॉलो करने की ज़रूरत होती है नहीं, ठीक है। काफ़ी लोगों की रिपोर्ट सही भी जाती है, काफ़ी लोगों की रिपोर्ट गलत भी जाती है। हमें हमारा दिमाग इस्तेमाल करना है, जैसे मैंने हमेशा कहा है कि आपका डिसीजन या फाइनल डिसीजन यहाँ पे होना चाहिए, फिर उसके बाद जो भी होगा उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी लेनी यहाँ पे आनी चाहिए। सो फिलहाल अगर हम लोग बात करें KPIT Tech के खिलाफ भी काफ़ी सारे रिपोर्ट्स निकले थे कि ये 900 के नीचे जाएगा, 800 के नीचे जाएगा, तो वहाँ से तो सीधा 800 से 1600 तक ही चला गया था, डबल हुआ था। फिर उसके बाद एक और रिपोर्ट यहाँ पे निकल कर आई थी, ठीक है। तो तब से लेके अभी तक भी अगर हम लोग देखेंगे तो KPIT Tech का जो सर है वो हम लोग को ऊंचा ही अभी तक देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ये एक अच्छी बात फिलहाल तो नज़र आ रही है। कंपनी का परफॉर्मेंस भी अच्छा देखने को मिल रहा है, बिजनेस भी अच्छा देखने को यहाँ पे मिल रहा है, मैनेजमेंट काफ़ी इनका इंटरेस्टिंग है, काफ़ी अच्छा मैनेजमेंट है। मैंने इसके बाद पहले भी आप लोगों को बहुत बार बताया है कि KPIT Tech and Persistent System, इन दोनों कंपनी के मैनेजमेंट को आप डिटेल में स्टडी करोगे तो आपको ये बात पता चल जाएगी। सो, आज के दिन की भी अगर हम लोग बात करें तो अच्छा परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल चुका है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे CDSL, CDSL की अगर हम बात करेंगे तो आप देख सकते हैं कल के दिन एक अच्छी खबर यहाँ पे आई थी बोनस की, बट फिलहाल को जो माहौल यहाँ पे बना हुआ है सेबी के एक रूल के चलते, ठीक है, काफ़ी थोड़ा बहुत हम लोग को नेगेटिविटी देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो काफ़ी लोगों के कल के दिन भी कमेंट यहाँ पे आते ही रहते हैं, ठीक है, जैसे ऑलरेडी मैं वीडियो में इतना एक्सप्लेन कर चुका हूँ बिजनेस लेवल पे कि यहाँ पे इससे कोई किसी भी कंपनी का धंधा जीरो नहीं हो जाता है भाई, आपको ये चीज़ें समझनी पड़ेगी, ठीक है, कि जब तक आप ये बिजनेस की अंडरस्टैंडिंग लेकर नहीं चलोगे कि किसी भी कंपनी के ऊपर अगर नेगेटिव इंपैक्ट कितना पड़ रहा है, ठीक है, क्या इतना सा ही नेगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है या फिर इतना बड़ा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है, इसमें फ़र्क होता है, ठीक है। अगर छोटा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है किसी भी न्यूज़ के चलते तो चल जाती है, इतनी चीज़ें तो बाजार में चलती है, बट बड़ा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है तो फिर हम कह सकते हैं कि उनका बिजनेस डिस्टर्ब हो सकता है करके। तो वो बड़ा नेगेटिव इंपैक्ट इतना तो अभी हम लोग को देखने को नहीं मिल रहा है, छोटे मोटे चीज़ें यहाँ पे चलती रहती है। हाँ, बट डेफिनेटली हम यहाँ पे कह सकते हैं कि यहाँ पे बोनस की खबर यहाँ पे आने वाली थी, उसके पहले ही बीस परसेंट का सर्किट जब बोनस की खबर यहाँ पे आई, बट कल के दिन बाजार में ये ऑलरेडी नाराज़गी यहाँ पे छाई हुई थी ब्रोकरिंग इंडस्ट्री में, तो इस चीज़ के चलते वो खबर का कोई ज़्यादा सेलिब्रेशन भी हुआ नहीं एंड वापस स्टॉक नीचे आते हुए देखने को यहाँ पे थोड़ा बहुत मिल चुका है। बट ओवरऑल अगर देखा गया तो आप सभी लोगों को पता ही है CDSL का जो बिजनेस है मार्केट में जितना पार्टिसिपेंट यहाँ पे हम लोग को बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे, जितना डीमैट अकाउंट ओपन होंगे उतना इन लोगों को बेनिफिट जरूर मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिलता रहेगा। Then अगर हम लोग बात करेंगे डिफेंस वाली कंपनियां, अभी इस डिफेंस की कंपनी आज देख सकते हैं मैक्सिमम कंपनी हम लोग को रॉकेट बनती हुई देखने को मिली है। अभी हालांकि देखा गया तो वो खबर पुरानी हो चुकी है जिसको मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ। कौन सा, राजनाथ सिंह जी की अगर हम लोग बात करें पचास हज़ार करोड़ का एक्सपोर्ट का टारगेट लेकर वो यहाँ पे चल रहे हैं, कब तक, दो हज़ार उनतीस तक, मतलब आने वाले नेक्स्ट पाँच साल की बात करें तो। तो राजनाथ सिंह जी ने जब से डिफेंस मिनिस्ट्री वापस यहाँ पे मतलब, अ, उन्होंने इसका काम करना स्टार्ट यहाँ पे किया, तो पहले दिन उन्होंने ये बात को यहाँ पे बता दिया था। तो इसी से रिलेटेड वापस हम लोग को अपडेट आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। तो इसी चीज़ के चलते डिफेंस कंपनी अच्छा कर रही है, PARAS DEFENCE जैसी स्टॉक भी हम लोग को तेज़ी में वापस आते हुए देखने को मिल चुके हैं। COCHIN SHIPYARD की अगर हम लोग बात करें, then MAZAGON DOCK ship builders की बात करें, हालांकि MAZAGON DOCK में तो आपको पता ही है, हाँ, प्रमोटर होल्डिंग एट्टी, अ, मतलब सेवेंटी फाइव परसेंट प्लस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। जस्ट एक इन्फॉर्मेशन आप लोगों को बता रहा हूँ, इस चीज़ के चलते कोई ये एक मतलब मतलब ना एक फॉर्मेलिटी रहती है, वो आज नहीं तो कल तो उनको कभी ना कभी कंप्लाई यहाँ पे करनी पड़ेगी। एंड सरकार भी अगर देखा गया तो चाहेगी कि जितना हो सके स्टॉक भागे और हम लोग ओ एफ एस लेकर यहाँ पे आ जाए, तो उनको भी ज़्यादा से ज़्यादा पैसा यहाँ पे मिल सकता है करके। अभी वो कब आएगा वो कोई भी आपको, अ, मतलब एडिशनली बता नहीं सकता कि अभी आ सकता है करके, बस एक अनुमान रहता है भाई तीन साल के भीतर भीतर आ जाता है, कभी-कभी थोड़ा बहुत टाइम भी यहाँ पे लग जाता है, ठीक है, वो एक्स्ट्रा, अ, मतलब जो प्रोसेसिंग रहती है उसमें वो चीज़ें अटक जाती है, बट वो चीज़ें हम लोग को भविष्य में देखने को यहाँ पे मिल जाएंगी। सो इनके बिजनेस की अगर हम लोग बात करें, MAZAGON DOCK, COCHIN SHIPYARD जैसी जो कंपनी है, एच एल की अगर हम लोग बात करें, काफ़ी बड़ा हम लोग को स्कोप देखने को यहाँ पे मिल रहा है। COCHIN SHIPYARD ने तो आप सभी लोगों को पता भी है, plus garden reach ship builders की भी अगर हम लोग बात करें तो एक्सपोर्ट से रिलेटेड भी चीज़ें करना स्टार्ट इन्होंने यहाँ पे कर दी है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे आगे की बात करेंगे दोस्तों तो IREDA, IREDA का स्टॉक आज के दिन वापस हम लोग को ज़बरदस्त तेज़ भागते हुए देखने को मिल चुका है। अभी वापस कमेंट्स भर जाएंगे यहाँ पे, काफ़ी लोग पूछते भी है सर आप कमेंट की बात करते हो कहाँ पे मिलते हैं, तो कैसा होता है कि हमारे जो मतलब जितने भी वीडियोस होते हैं ना उन पे हर कोई कमेंट करता रहता है ना, तो वो क्रोनोलॉजी के साथ ऐसे सारे लिखकर यहाँ पे आ जाते हैं, तो वही से पता चल जाता है कि किसका कमेंट ज़्यादा यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो इजीली समझ में आता है कि हाँ भाई आज इसमें कोई बहुत बड़ी तेज़ी तो आई होगी या फिर मंदी आई होगी। तो अभी आप देखोगे IREDA के आज के दिन की बात करें तो खासियत क्या थी, सात आठ परसेंट की तेज़ी नहीं है। सबसे खासियत बात यह है कि वापस ये अपने ऑल टाइम हाई पे चला गया। मतलब आज का दिन का हाई कितना, two two five point eight eight and all time high भी देखोगे, फिफ्टी टू हाई भी देखो, two two five point eight eight. So जब भी अभी ऐसा टॉप लेवल पे चला जाता है रिटेल इन्वेस्टर, तो आपको पता है ये इनका फेवरेट टॉपिक होता है कि तेज़ी वाले स्टॉक उनको बहुत अच्छे यहाँ पे लगते हैं, जो कि टोटली गलत बात होती है। कोई भी स्टॉक अगर बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से देखना होता है, ये मैंने बहुत बार आप लोगों को यहाँ पे सिखाया। बाकी तो मार्केट आपका बार बार टेस्टिंग लेगा, बीच में थर्टी परसेंट यहाँ पे गिरा था, यहाँ पे भी गिरा था, आगे भी भविष्य में गिरते रहेंगे। कोई भी स्टॉक आपको चैन की नींद सोने यहाँ पे नहीं देने वाला है, ठीक है। वो शेयर बाजार का एक रूल है भाई, जो मतलब बोलते हैं ना गिरावट को प्रॉपरली स्टडी करता है उसको पता है कि ये गिरावट क्यों हो रही करके, और उस चीज़ को वो झेलता है, उसी को मार्केट रिवॉर्ड देता है, ठीक है। काफ़ी लोग वो बर्दाश्त नहीं कर पाते। मैंने बहुत सारे लोगों को देख लिया है कि अगर मान लो ऐसे एग्जांपल दे रहा हूँ, दो सौ पे खरीदते हैं और एक सौ नब्बे, एक सौ अस्सी पे भी आ जाते हैं तो इतना पैनिक हो जाते हैं कि वो एग्जिट की बात करते हैं। तो आपको लगता है मार्केट ऐसे लोगों को बड़े रिटर्न्स दे पाएगा? नहीं दे पाएगा। वो ऐसे लोगों को बार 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 निकलता रहता है। आप अगर चार्ट पैटर्न देखोगे छः महीने का, तो कितनी बार मार्केट ऐसे मतलब ज़बरदस्त तेज़ी, फिर वापस ज़बरदस्त नीचे खींच लेता है, फिर वापस आता है। तो ये मार्केट का स्वभाव भाई, ऐसा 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 मार्केट चलता ही रहेगा। तो अगर आपको बाज़ार में टिकना है तो आपको बिजनेस ओरिएंटेड ही चीज़ों को यहाँ पे देखना यहाँ पे आना चाहिए, वरना एंट्री तो हर कोई यहाँ पे कर ही लेता है। अभी तो जैसे आपको बताया कि बुल रन, बुल रन मतलब मार्केट इतना टॉप पे है, इंडेक्स लेवल पे इतना अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे चल रहा है, तो हर कोई मतलब माहौल काफ़ी अच्छा देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो हर कोई बाजार से रिलेटेड चीज़ें यहाँ पे देख रहा है, एंट्री कर रहा है। बट जब एक्चुअल में बाजार आपके टेस्ट लेगा, ठीक है, तब देखने वाली बात होगी, काफ़ी लोग चले जाते हैं तब। सो ये आज की बात नहीं, हम लोग इसके पहले भी बहुत बार ये चीज़ें एक्सपीरियंस यहाँ पे कर चुके हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो IPO से रिलेटेड, तो यहाँ पे दो IPO हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। एक है बंसल वायर का IPO एंड दूसरा है एमक्योर फार्मा का IPO. एंड दोनों IPO की अगर बात करें, करंटली जो GMP चल रहा है 22% चल रहा है बंसल वायर का, एंड अगर एमक्योर फार्मा की बात करें तो 30% के आसपास का GMP आज के दिन हिसाब से, अभी के हिसाब से मैं वीडियो बना रहा हूँ तभी तक की स्थिति है। ये चीज़ें बदलती रहती है, प्लस माइनस मार्केट का माहौल अच्छा यहाँ पे रहना चाहिए, ये भी बहुत सारे फैक्टर्स यहाँ पे मतलब वर्क करते हैं, ठीक है। अगर बाजार का माहौल एकदम अचानक से ख़राब अगर हो गया तो ये अच्छा खासा GMP भी आप लोगों को उड़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। तो ये पॉइंट आप लोगों को पता है यहाँ पे होने चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो एवेन्यू सुपरमार्ट DMART, यस DMART की अगर बात करेंगे तो क्वार्टर वन का ट्रेलर हम लोग को कल के दिन लॉन्च यहाँ पे होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो अगर हम लोग ट्रेलर की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सिंगल पेज का ही पीडीएफ यहाँ पे रहता है। तो कैसा रहा परफॉर्मेंस, तो अगर हम यहाँ पे कह सकते हैं कि जून थर्टी, ठीक है, देन 2021 के हिसाब से अगर हम लोग बात करें, ठीक है, तो कितना था, 5000 करोड़ का यहाँ पे इनकम बताया था, ये रेवेन्यू है, ठीक है। देन 2022 में ये 9800 हुआ, बहुत बढ़िया। देन उसके बाद आप देख सकते हैं 2023 में साढ़े ग्यारह हज़ार हुआ। एंड अभी 2024 की बात करें तो तेरह हज़ार सात सौ ग्यारह करोड़ का हम लोग को टोटल स्टैंड अलोन रेवेन्यू फिलहाल तो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। तो प्रॉफिट कितना है वो तो अलग सा बात है, उसके लिए हम लोग को पूरी पिक्चर देखनी पड़ेगी जब पूरे नंबर आएंगे। आप इनको चाहे तो एक्सट्रैक्टेड नंबर भी यहाँ पे कह सकते हो। प्लस उसी के साथ साथ टोटल नंबर ऑफ स्टोर्स की अगर हम लोग बात करें वो हो चुके हैं 371। तो ये अपडेट DMART ने अपने शेयर होल्डर के सामने यहाँ पे रख दिया है। तो जैसे अपडेट सामने आ गया तो आप देख सकते हैं इमीडिएटली शुरुआत में हम लोग को गैप डाउन देखने को मिला एंड उसके बाद एक अच्छी खासी सेलिंग भी देखने को मिली। मतलब कोई ना कोई किसी ना किसी को तो ये नंबर एक्सपेक्टेशन थे कि थोड़ा और अच्छे आएंगे करके, तो वैसे देखने को मिले। तो उन्होंने तो अपना माल बेच दिया, बट कुछ लोगों ने वापस यहाँ पे ज़बरदस्त बाइंग करके स्टॉक यहाँ पे ऊपर भागा। तो ये चीज़ें यहाँ पे चलती रहती है। एंड अगेन कहना चाहूँगा इस प्रकार के अलग अलग रिपोर्ट्स निकलते रहते हैं, जैसे कि क्वार्टर वन का अपडेट आने के बाद यहाँ पे सिटी की बात करें तो वो सेल का कॉल यहाँ पे दे रहे हैं। मॉर्गन स्टैनली मैक्वारी की बात करें वो तो यहाँ पे बुलिश है, ठीक है। तो अगेन कहना चाहूँगा बड़े बड़े ब्रोकरेज की बात करें, फर्म्स की बात करें, रेटिंग एजेंसीज की बात करें, तो इनका अपना अपना कैलकुलेशन यहाँ पे चलता रहता है। तो किसी के ऊपर भी ब्लाइंडली कॉपी यहाँ पे भरोसा करना होता नहीं है, आपकी खुद की स्टडी ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे रहती है। DMART की बात करें तो बेसिक चीज़ जैसे मैंने आप लोगों को सिखाई है, है तो क्या है एक लार्ज कैप कंपनी, तीन सवा तीन लाख करोड़ का मार्केट कैप है। मतलब क्या है, एक एवरेज एक्सपेक्टेशन होता है बाजार हमेशा कैसे ऐसा तेरह चौदह परसेंट का परफॉर्मेंस दिखाता है ना, तो ये इसका भी परफॉर्मेंस कुछ वैसा ही होना चाहिए। पाँच साल के भीतर भीतर पाँच छः साल में डबल के आसपास एवरेज परफॉर्मेंस के हिसाब से अगर ये चले तो वैसा परफॉर्मेंस इनका होना चाहिए। हालांकि हम लोग शेयर मार्केट में भाई इसी चीज़ की कोई गारंटी यहाँ पे होती नहीं है, ठीक है। इतना बड़ा एच बैंक भी आप देख सकते हो कि पाँच साल में भी अगर हम लोग देखेंगे चालीस परसेंट के आसपास समहाउ मैनेज करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। बट ठीक है, ये चीज़ें हम लोगों को बेसिक हिसाब से पता होनी चाहिए। तो ठीक है दोस्तों, जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे कवर कर लिए। वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।